हेलो एवरीवन, कैसे हैं बच्चों आप सभी? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। बच्चों देखिए, calendar से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में हर बार आते हैं और कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिन्हें बच्चे गलत कर जाते हैं। अब वो कौन से क्वेश्चन होते हैं जिन्हें बच्चे गलत कर जाते हैं? calendar एकमात्र ऐसा चैप्टर है जिसमें बच्चा कितनी भी बार मेहनत करता है तो भी उसमें सवाल गलत हो जाते हैं। लेकिन कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो सवाल हमेशा गलत होते हैं बच्चे से, तो थोड़ी सी वहाँ पे मिस्टेक कर देता है वो, थोड़ी सी चीज़ें समझने की कोशिश है वहाँ पे, अगर वो अच्छे से समझ लेता है तो सारे सवाल गलत नहीं होते हैं, कुछ सवाल उसमें सही भी हो जाते हैं। लेकिन मुझे बार बार बच्चों का यही कमेंट है, सर calendar से संबंधित कितना भी पढ़ो लेकिन उसके बाद भी सवाल यहाँ पे गलत हो जाते हैं। तो क्या कोई ऐसी क्लास हो सकती है जो डाउटफुल हो, जिसमें डाउटफुल क्वेश्चन हमारे जो है सॉल्व हो जाएँ? क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जो एग्जाम में डाउटफुल होते हैं उन्हीं को एग्जामर ज़्यादा पूछना पसंद करता है। तो डाउटफुल क्वेश्चन के ऊपर मैं यहाँ पे वीडियो लेकर आ चुका हूँ आपके लिए। इसमें calendar से संबंधित मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ पे लीप ईयर वर्ष रिपीट होता है, कब लीप ईयर वर्ष रिपीट होता है, कब साधारण वर्ष होता है, क्योंकि इससे रिलेटेड जितने भी सवाल आते हैं बच्चों के मन में यहाँ पे भ्रांतियाँ होती हैं कि कहाँ पे ग्यारह ऐड होगा, कहाँ पे सिक्स ऐड होगा, कहाँ पे अट्ठाईस ऐड होगा, कहाँ पे चालीस ऐड होगा। तो इस वीडियो में कंप्लीटली मैं आपको बताऊँगा। आज के बाद ऐसा सवाल यदि calendar रिपीटेशन के कोई भी सवाल आपका आ जाता है एग्जाम में, तो आज की वीडियो अगर आपने पूरी देख ली तो यहाँ से आपका सवाल गलत नहीं होगा। तो बच्चों इसे समझने की बात है। देखिए calendar से संबंधित मैंने बताया था, calendar से इसमें जानते हैं आइए लीप ईयर वर्ष कैसे रिपीट होता है। लीप ईयर वर्ष के बाद पहले हमें ये थोड़ी सी जानकारी ले लेनी चाहिए कि साधारण वर्ष कैसे रिपीट होता है, पहले हमको ये देख लेना है। अब यहाँ पे मैंने लिखा है, यहाँ पे देखिए साधारण वर्ष, अगर साधारण वर्ष है आपका तो वो साधारण वर्ष साधारण वर्ष में ही यूज़ होगा, ऐसा नहीं है कि साधारण वर्ष लीप ईयर में यूज़ हो जाएगा। सबसे बड़ी बात है ये, ये चीज़ अगर बच्चा समझ जाता है तो इसमें थोड़ी सी उसकी जो है यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, किसी वर्ष में यदि चार से भाग चला जाए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को यही पता नहीं होता क्या लीप ईयर होता है क्या साधारण होता है। यदि किसी वर्ष में यदि चार से भाग चला जाता है तो वह लीप ईयर वर्ष होगा। जैसे मैं मान सकता हूँ यहाँ पे, अगर मैं मानता हूँ यहाँ पे दो हज़ार सोलह, अगर यहाँ पे सोलह मान लिया मैंने, यहाँ पे लास्ट ये चार से डिवाइड हो गया, यानी कि ये क्या हो जाएगा हमारा लीप हो जाएगा, ये लीप year लीप year लीप year वर्ष हो जाएगा। तो लीप ईयर वर्ष मैंने आपको यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से बताया है, इसको आप लिख भी सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो यहाँ से किसी भी वर्ष में यदि चार से भाग चला जाता है तो वो लीप ईयर वर्ष कहलाता है। बात करते हैं किसी भी वर्ष में चार से भाग नहीं जाता है तो वो साधारण वर्ष कहलाता है। जैसे मान लिया मैं कहता हूँ दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार सत्रह में यहाँ पे ये साधारण वर्ष है, इसमें लीप ईयर वर्ष नहीं है क्योंकि इसमें आपका चार का भाग नहीं जा रहा है। जैसे मैं दो हज़ार अट्ठारह मान लेता हूँ यहाँ पे, तो ये भी साधारण वर्ष है। तो साधारण वर्ष ये हो गया, लीप ईयर्स ये हो गया। तो लीप ईयर्स और साधारण में दोनों में आपको अंतर करना आना चाहिए। अगर आप साधारण वर्ष और लीप ईयर वर्ष में अंतर नहीं कर पाते हैं तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है। तो साधारण वर्ष मैंने आपको बता दिया है। साधारण वर्ष का जो calendar होगा साधारण वर्ष में ही यूज़ होगा, ये आपको बिल्कुल याद रख लेना है।
लीप ईयर का लीप ईयर में यूज होगा। तो यहाँ पे ये चीज़ समझ में आ गई। अब बात करते हैं यहाँ पे कहाँ पे 11 ऐड होता है, कहाँ पे 6 ऐड होता है। तो यहाँ पे अपवाद भी बताता हूँ मैं आपको। देखिए यहाँ पे नोट में मैंने ये लिखा है आपके लिए, साधारण वर्ष साधारण में यूज़ होगा, यानी यदि साधारण वर्ष है तो उसमें आपको 11 ऐड करना पड़ेगा। क्योंकि कई बार मुझे बच्चों का यही कमेंट आया, सर कहाँ पे 6 ऐड होगा, कहाँ पे 11 होगा, हम ये चीज़ समझ नहीं पा रहे हैं। तो आज की वीडियो से ये समझ जाएंगे आप। तो यहाँ पे 11 यूज़ होगा। अब ये 11 यूज़ होगा, क्या सभी में 11 यूज़ होगा? नहीं बच्चों, सभी में नहीं होगा। हमेशा मैंने लिखा है हमेशा नहीं होगा, नहीं होता है, हमेशा 11 रिपीट नहीं होता है, हमेशा 11 ऐड नहीं होता है। जो बच्चे हमेशा के लिए पढ़ते हैं कि 11 ऐड कर दो, तो ये गलत हो जाएगा सवाल। इसमें पूरा सवाल आपको पढ़ना चाहिए और पूरी चीज़ें आपको अगर कंप्लीट हैं तो आप एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे यहाँ से। इसके बारे में बताता हूँ मैं। यहाँ पे अपवाद है, ये अपवाद क्या है, जो वर्ष जो वर्ष लीप वर्ष के तुरंत बाद आता है वहाँ पे 6 ऐड होगा, वहाँ पे 6 ऐड होगा। अब आपको पता चल गया कहाँ पे आपका 11 ऐड होगा, कहाँ पे आपका 6 ऐड होगा। इसके बारे में बताता हूँ मैं यहाँ पे। देखिए अगर मैं आपसे कहता हूँ यहाँ पे, अगर मैं कहता हूँ 2000, यहाँ पे 14 का बताता हूँ मैं, यहाँ पे 2014 जो है एक वर्ष है, तो इसे दोबारा कब यूज किया जाएगा, तो ये 4 से डिवाइड नहीं हो रहा है, साधारण वर्ष है, तो हम इसमें 11 ऐड करेंगे और यहाँ से पता चल जाएगा हमें कि ये 2025 में यूज़ हो जाएगा, ये क्लियर हो जाएगा यहाँ से 2025 में। तो साधारण वर्ष था, साधारण वर्ष ही आ गया, 11 ऐड हो गया। लेकिन जैसे ही हमें अपवाद की बात आई तो अपवाद में मैंने कहा है जो वर्ष लीप ईयर वर्ष के तुरंत बाद आए। जैसे मैं आपसे यहाँ पे कहता हूँ 2017, अगर 2017 में ये कहता हूँ तो 2017 का कैलेंडर यहाँ पे दोबारा कब यूज़ होगा, तो मैं देख रहा हूँ यहाँ पे कि 2016 के बाद यहाँ पे 17 आया है, तो यानी कि लीप ईयर वर्ष के बाद है, तो यहाँ पे 6 ऐड होगा, यानी 6 ऐड होगा, यानी सात छः तेरह दो हज़ार तेईस में ये कैलेंडर दोबारा यूज़ हो जाएगा। तो ये 6 कहाँ पे ऐड होता है और 11 कहाँ पे ऐड होता है, ये चीज़ आप समझ गए। जैसे मान लिया मैं यहाँ पे अभी आपसे कहता हूँ 2022 कहता हूँ, तो 2022 का कैलेंडर दोबारा कब यूज़ होगा, 11 ऐड कर देंगे, 2033 में होगा। लेकिन अगर यही मैं कहता हूँ यहाँ पे आके, अगर आप समझ जाएंगे यहाँ पे, अगर मैं कहता हूँ 2021 का कैलेंडर दोबारा कब यूज़ होगा, तो मैं यहाँ पे 6 ऐड करूँगा, तो मुझे पता चल जाएगा 2027 में ये जो है ऐड होगा। अब ये क्या, इसमें क्या हो रहा है, ये ये चीज़ें बहुत सारा बच्चा यहाँ पे समझ नहीं पाता है। तो यहाँ पे 2020 देखना है आपको, 2020 क्या है, एक लीप ईयर है, 2021 2020 के बाद आया तो हम 6 ऐड करेंगे, यानी लीप ईयर के बाद कोई भी ईयर्स यदि आता है तो उसमें हम 6 ऐड करेंगे और साधारण वर्ष में हम 11 ऐड करेंगे। तो ये 11 और ये 6 का आंकड़ा आपको पता चल गया, 11 क्या होता है और 6 क्या होता है। तो 11 6 दोनों मैंने बता दी कहाँ पे यूज़ होते हैं। कुछ सवाल हैं, देखिए यहाँ पे वर्ष 2017 का कैलेंडर दोबारा कब यूज़ होगा मैंने आपको बता दिया है, लीप ईयर वर्ष के बाद आया है, यानी 2016 भी यहाँ पे था, 2016 के बाद 2017 आया है, तो यहाँ पे समझ जाइएगा कि आपको कितना ऐड करना है, 6 ऐड करना है। तो यहाँ पे 6 ऐड कर दीजिएगा, आपका यूज़ हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे कितना हो जाएगा, सात छः तेरह हो जाएगा, यानी कि तेईस हो जाएगा यहाँ पे, यानी 2023 में ये दोबारा यूज़ होगा। उसके बाद यहाँ पे 2017 का मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी ही। 2020 का कब यूज़ होगा, तो ये क्या है, लीप ईयर है, लीप ईयर है। तो लीप ईयर है तो यहाँ पे ये क्या ऐड होगा, लीप ईयर का भी मैंने आपको बताया नहीं है, अभी और बताऊंगा आपको लीप ईयर कैसे यूज़ होता है। अगर लीप ईयर आ जाता है तो उसको कैसे यूज़ करते हैं ये बताऊंगा आपके। यहाँ पे वर्ष 2019 का calendar दोबारा कब यूज़ होगा, 2019 है तो यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ अठारह भी नहीं था तो यहाँ पे हम 11 ऐड करेंगे तो 9 और एक 10 हो जाएगा, यहाँ पे एक और एक दो एक तीन, यानी कि 2030 में ये ऐड होगा। तो यहाँ पे 11 ऐड क्यों करा हमने बताया, आपको बता दिया, समझ में आ गई आपकी। 2050 का calendar कब यूज़ होगा, तो 11 ऐड करेंगे, यहाँ पे कितना हो जाएगा 2061 हो जाएगा, ये दोबारा यूज़ हो जाएगा। 2013 का calendar कब यूज़ होगा, अब इसमें यहाँ पे लीप ईयर आया है 2012, 2012 के बाद 2013 आया है तो हम यहाँ पे क्या ऐड करेंगे, 2013 में हम प्लस सिक्स ऐड करेंगे, यानी कि 2019 में ये calendar यूज़ हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको देख लेनी है, इससे आपको सिक्स और कहाँ पे इलेवन जुड़ेगा, कहाँ पे सिक्स जुड़ेगा, इससे ये चीज़ें आपकी कवर हो जाएंगी। अब यहाँ से आपको साधारण वर्ष कवर हो गया, साधारण वर्ष में लीप ईयर वर्ष भी आपका कवर हो गया। अब बात करते हैं लीप ईयर की। अगर लीप ईयर और लीप ईयर आ जाए और उसमें क्या-क्या चीज़ें ऐड होनी है, कहाँ पे क्या ऐड होना है, वो चीज़ें बच्चे समझ नहीं पाते हैं। तो यहाँ पे एक ही वीडियो में लेकर आया हूँ मैं ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे आप देखिए, ये आइए जानते हैं कि लीप ईयर वर्ष जो रिपीटेशन है लीप ईयर का वो कहाँ होता है। तो लीप ईयर का रिपीटेशन होता है, कहीं इसमें 28 ऐड होता है, कहीं इसमें 28 ऐड हो जाता है और कहीं इसमें 40 ऐड हो जाता है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि कहाँ पे हम 40 ऐड करेंगे और कहाँ पे हम 28 ऐड करेंगे। अब मैंने आपको बताया था साधारण वर्ष साधारण में यूज़ होगा, लीप ईयर लीप ईयर में यूज़ होगा। अगर मैं यहाँ बात करता हूँ 2016 की, तो 2016 का calendar दोबारा कब यूज़ होगा बच्चों, तो मैं यहाँ पे 28 जोड़ देता हूँ इसमें। अब मैंने 28 जोड़ दिया यहाँ पे, आठ छः चौदह हो जाएगा, दो तीन चार हो जाएगा यहाँ पे, यानी 2044 में ये यूज़ हो जाएगा। तो मुझे पता है चार से कट रहा है ये, मुझे कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। उसके बाद मैं नीचे चलता हूँ, यहाँ पे मेरे पास एक और सवाल है, उन्नीस सौ बानवे का calendar बताइए दोबारा कब यूज़ होगा। अब वन नाइनटीन नाइन्टी टू का calendar है तो मैं यहाँ पे अट्ठाईस जोड़ देता हूँ इसमें, तो आठ और दो दस हो जाएगा, नौ दो ग्यारह और एक बारह हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे 2020 हो गया। तो बिल्कुल सही है क्योंकि लीप ईयर से लीप ईयर आ रहा है, तब तक हम 28 ही जोड़ेंगे जब तक हमारे पास लीप ईयर आएगा। अगर 28 जोड़ने के बाद हमारे पास साधारण वर्ष आ रहा है, अगर 28 हम किसी में ऐड कर रहे हैं, यदि लीप में हम 28 ऐड कर रहे हैं प्लस 28 ऐड कर रहे हैं और हमें वहाँ पे वो साधारण वर्ष साधारण मिल रहा है तो ये गलत हो जाएगा बच्चों। लीप ईयर में लीप ईयर मिलना चाहिए, मैं ऑलरेडी आपको बता रहा हूँ और आगे बताऊंगा किस तरीके से वो सवाल आएगा जो बच्चे बहुत सारे तरीके से यहाँ पे गलत करते हैं।
अब यहाँ पे देखिए ये सवाल है एक अट्ठारह सौ बहत्तर मैंने यहाँ पे लिया। अट्ठारह सौ बहत्तर में यदि मैं अट्ठाईस यहाँ पे ऐड करता हूँ, अब मैं यहाँ पे अट्ठाईस ऐड करता हूँ, अट्ठाईस ऐड किया मैंने, आठ और दो दस, सात और दो नौ दस, यहाँ पे उन्नीस सौ आ गया। अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे उन्नीस सौ में हमारा यूज़ होगा और आप ऑप्शन देखेंगे और एकदम से आप आंसर टिक कर देंगे, जो बच्चों गलत हो जाएगा बिल्कुल बिल्कुल भी। अगर आपने ये चीज़ें की हैं, अगर आप इस तरीके से सवाल को कर रहे हैं तो आप सब कुछ जानते हुए भी अपना सवाल गलत कर देंगे। बहुत सारे बच्चे मेरे ऐसे हैं जो इस चीज़ में यहाँ पे गलत कर जाते हैं। तो यहाँ पे उन्नीस सौ बच्चों ये क्या है, ये जो है चार से विभाजित नहीं हो रहा, ये हमारे पास क्या आ गई बच्चों, यहाँ पे शताब्दी आ गई, शताब्दी, शताब्दी आ गई, शताब्दी वर्ष है ये। तो शताब्दी वर्ष को मैंने आपको बताया था, शताब्दी में हम हमेशा चार सौ से भाग देते हैं, तो चार सौ से यदि इसको भाग देते हैं तो ये चार से नहीं कट पाएगा। अगर हम वर्ष को भाग देते हैं तो वर्ष को कितने से भाग देते हैं, चार से भाग देते हैं। ये चीज़ें आप समझ लीजिएगा। तो यहाँ पे ये लीप ईयर नहीं आ रहा है, ये क्या आ रहा है, साधारण वर्ष, शताब्दी आ रहा है या साधारण वर्ष आ रहा है। तो यहाँ से हमको प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई है। तो यहाँ पे ऐसी स्थिति में हम क्या करेंगे बच्चा, तो हम यहाँ पे हमेशा चालीस का ऐड करेंगे। तो अट्ठारह सौ बहत्तर में हम यहाँ क्या कर देंगे, प्लस चालीस ऐड कर देंगे। चालीस ऐड करते कितना आ जाएगा बच्चों, यहाँ पे दो आ जाएगा, सात चार यहाँ पे ग्यारह हो जाएगा और यहाँ पे बीस यहाँ हो जाएगा, यानी कि दो हज़ार बारह यहाँ के उन्नीस सौ बारह में यहाँ पे आपका ये ऐड हो जाएगा उन्नीस सौ बारह, ये कितना आ जाएगा उन्नीस सौ बारह। तो उन्नीस सौ बारह में आपका ये कैलेंडर दोबारा यूज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे इस सवाल में गलती करेंगे। अगर शताब्दी वर्ष आ जाता, अगर यहाँ पे सोलह आ जाता, सोलह सौ आ जाता तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि ये चार सौ से विभाजित हो रहा है, यानी कि ये हमें पता चल गया ये लीप ईयर वर्ष और लीप ईयर शताब्दी है, इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन जैसे ही हमारे पास अट्ठारह सौ आ जाएगा, हमारे पास उन्नीस सौ आ जाएगा, तो ये समझ लीजिए ये चार से विभाजित नहीं है, ना चार सौ से शताब्दी वर्ष हैं, तो हमें इसमें प्लस चालीस करने की ज़रूरत है। तो बहुत सारे बच्चों को मेरे को ये प्रॉब्लम थी कि सर कहाँ पे हम अट्ठाईस ऐड करें, कहाँ पे हम चालीस ऐड करें। तो लीप में मैंने आपको बता दिया है कि अगर लीप की बात करता हूँ, लीप ईयर्स की बात करता हूँ, तो आपको कहाँ पे अट्ठाईस ऐड करना है ये मैं आपको बता चुका हूँ, और कहाँ पे आपको यहाँ, कहाँ पे बहुत सारे बच्चों का मन में यह था कि कहाँ पे हम चालीस ऐड करें, तो चालीस कहाँ पे ऐड करना है मैंने ये भी बता दिया है। तो यहाँ पे अगर आपका लीप ईयर वर्ष में अट्ठाईस जुड़ने के बाद लीप आ रहा है, यहाँ पे लीप वर्ष आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल क्लिक है। यदि अट्ठाईस जुड़ने के बाद यहाँ पे साधारण वर्ष आ रहा है, यदि यहाँ पे साधारण आ रहा है यानी कि साधारण आ रहा है, तो साधारण में ये रॉन्ग हो जाएगा। उसके बाद साधारण में क्या ऐड होगा बच्चों, यहाँ पे साधारण में चालीस ऐड होगा। यहाँ पे ये चीज़ आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पे 40 कहाँ ऐड होगा, 28 कहाँ ऐड होगा। मेरे हिसाब से इस वीडियो से आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो मैं आपको नहीं करा सकता, ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। तो और अगर प्रैक्टिस आपको करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन मैं दे दूँगा, वहाँ से आप प्रैक्टिस लगा लीजिएगा। हालांकि बहुत सारे ऐसे डाउटफुल सवाल हैं, उन सभी को मैं लेकर आऊँगा। आज तो मेरा calendar का पार्ट वन था ये, इससे संबंधित बहुत सारे सवाल गलत होते हैं बच्चों के, तो आज के बाद आपके ये सवाल बच्चों गलत नहीं होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलता हूँ गाइस ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।